हेलो फ्रेंद्स वेल्कम तो माई इस्टोडी फीट ओफ फीजिकल एजूकिशन चैनल दोस्तो डेली की तरह मैं बेस्ट कोश्चनों का स्रीज लेकी आ गई हूँ आप भी प्रैक्टिस लगाने के लिए तयार हो जाइए अभी तक आपने जो भी पढ़ा है उसके उनसर अपन खेल इस्पोर्स साइकोलोजिक खेल मौनों भी घ्यान पर अधारे दर्सन से रिलिटेट कोश्चन है जिसका मैं प्रैक्टिस करा रहे हूं तो दोस्तो जैसे कि आप किसी भी कंपरेशन हैं जाब फिजिकल एजूकिशन का प्रिप्रेशन कर रहे हैं तो मेरे चैनल पर सभी प्रिटेग्रेट का चाहिए यंपी वर्क 2-3 का खेल सिछक का चाहिए यंपी यह स्टेट का जैसा कि यंपी यह स्टेट का इजम 9 सितंबर को है तो जो ही मैं मुझसे वह सकेगा मैं 9 सितंबर के पहले तक पूरा करने की कोशिस करूंगी बट आप मेरे चैनल पर जाकर कि इंतजाय करने की जुरत नहीं है कि मैं कराओं ही पहले से मैंने करा दिया है चैनल के प्रेलिस में जाईए और चेक आउट किजिए प्रिविए से क्यों पूरा दिया गया है और चेप्टर वाइज MSQ का प्रैक्टिस करा गया है और हंडेर की जब ज़दा वीडियो ऐसी है तो आप उसको प्रैक्टिस कर सकते हैं समय नशना करते हुए चलते हैं आज के कोस्टन के तरह कोस्टन है दोस्तो प्रकृतिवाद अधाइत है प्रकृतिवाद प्रकृति पर अधाइत है प्रकृतिवाद के प्रवर्टक है रूसू यानि प्रकृतिवादियों के अनुसार वस्तु प्रकृति किसे उत्पन में होती है प्रतिक वस्तु किसे उत्पन में होती है प्रकृति से और उसी में बिलीन हो जाता है प्रकृति वादि के अंसार संसार का अधार पदार्थ है इसलिए इसे भोतिक वाद भी कहा जाता है नेक्षत वस्तु बिलियम जेम्स मनुवि बिज्ञान को मानसी प्रक्रिया और वियोहर का बिज्ञान मानते हैं यह इथार्थ वादी थी इसे कि एथार्थ वाद के जणर्णत हैं अरस्तों और उसमें मासी प्रक्रिया व्योहार का विज्ञान है याद रखेगा एंड नेक्स कोस्टन है आपको बिलान करना है यहाँ पे तो आपने मेरे वीडियो पढ़ते पढ़ते पुरा प्रैक्टिस हो गया होगा तो अधरस्वाद की जनक कौन है दूस्तों प्लेटू है तो एक हो जाएग प्लेटू को फाइब एन यह थार्थ वाद है रियलिज्मी की जनक कौन है तो अरस्टू भी कहो जाएगा फूर कि यह थार्थ वाद की कौन है दोस्तों यह थार्थ वाद में अरस्टू और बिलियम जिम्स दुनों आ जाएंगे इसलिए यहां पर पांच आप संदिया है आप कोई भी चूच कर सकते हैं थ्री आप फूर में तो यहां पर आपका आदर्थ वाद प्लेटू हो जाएगा ठीक एंड यह थार्थ वाद जो है आपका अरस्टू और प्रकृति वाद के प्रोड़ तक है रूसू और वास्तविक्ता वाद यानि प्राग्मेटिज्म ब्योहार वाद जिसे कहते हैं उसके प्रोड़ तक है जान टिवी जो अनु साफसन राइट हो जाएगा आपसन No. C is the correct pencil यहां भी आपको दिया गया है देख सकते हैं बट निक्स्क्षचन है आपको यहां पे मिलान करना है नेक्स्क्रोशन में देखे तो यहां पे गया है कि सबिक्षा से प्राइब कर दिए क्या करते हैं उससे हम क्या करते हैं मनोर तो एक कंप चलित प्रियुगवाद है तो क्या है वास्त्विक्तावाद प्रियुगवाद तो 2 को 1 हो जाएगा एक आप 4 टू का 1 एंड वह है दिश्टिकोर जो प्रकिती को सभी क्रियाओं का संचालक मानता है वह कौन है जो प्रकिती को सभी क्रियाओं का संचालक मानता है वह है यथार्थ वाद ठीक है तरह 3 का 3 हो जाएगा ठीक है एक आप 4 टू का 1 ठीक का 3 ठीक है एंड जैविक की प्रक्रिया जिस जैविक की प्रक्रिया से सरी में होने वाले सनरचनात्मा जो ब्रिधी होती है उसे हम क्या कहते है दोस्तों उसे कहते है विकास इसलिए यहाँ पे आफसा नमबर 3 यहाँ पे करेक्ट होगा आफसा नमबर 3 यहाँ पे करेक्ट होगा एंड नेक्ष कोज़न है यहाँ पे भी आपको मिलान करना है जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पी आदरस्वात की जनक कौन है दोस्तों प्लेट्व है एक का आपका हो जाएगा टू एंड तद यह क्वात की जनक कौन है रू करेक्ट हो जाएगा ट्थ्यात्मक्टा की जनक दोस्तों यहाँ पे है प्लेटू तथ्यात मक्ता के जनक प्लेटू है बट यहां पे राधा किसने दे दिया है बट प्लेटू होंगे क्या होंगे तथ्यात मक्ता के जनक कुन है वास्तविक्तवाद के जान डीवी है कुन है जान डीवी एंड नेक्ष्ट कोश्चन है अभी कथन से रिलेटेल है कि सारीक सिच्छा विभिन दर्सन ग्राही विग्यान है सारीक सिच्छा विभिन उसके तर्क में है बात सही है कि सारीक सिच्छा विभिन विग्यानों से अपने सिधानों को उधार लेता है तो सही बात है यह आहां पर आफसर नमबर क्या है कि A आप दुनों सकते हैं और A का सही ब्याक्षा भी है तो यहां पर राइट हो जाएगा कौन सा आफसर आफसर नमबर A ठीक है एंड नेक्स्ट कोस्टन की तरफ चलते हैं खेलों की रेचन धाला यानि कथेटिक थियोरी के प्रतिपादक कौन है तो उसके हैं अरस्तू कौन है अरस्तू और सोशल कॉंट्रेक्ट समाजिक सिध्धान भी दिया है अरस्तू ने सिध्धान दिया है सिगमन फ्रायड ने पुरुवा अभ्यास पुरुवा नुमान या रिकेवेचलिटी थि का रगुरूस ने अतरित उर्जा का सरपस इनरजी थियोरी दिया है हर्बर इस्पेंसर और सीलर ने और भुवा नुमान धाड़ा या पुरुवा नुमान धाड़ा जै जिसे एंटीसिपेटी थियोरी कहते हैं वो कहते हैं काल गुरूस एंड पुरह अलोकर पुरह कथन पुरह प्राव्वति रीकपिचलिटी थियोरी दिया है इस्टेंडी हाल ने मनुरंजन थियोरी दिया है लाड केंस जी डवलू पैट्रिक ने और समाजिक धाड़ा सोसल थियोरी दिया है अरस्तु ने खेल ही जीवन है धाड़ा दिया है जान डीवी ने और संग्यानात्मक धाड़ा कागनेटी थियोरी दिया है जीन कियाजे ने एंड साहज प्रविर्टी धरा इंस्टिक प्रैक्टिस थीरी दिया है मैक डूगल ने एंड एक्ट्ट कोश्चन है यहाँ पर आपको मिलान करना है तो आप देख सकते हैं मनुविज्ञां किसे हो जाएगा ब्योहार से हो जाएगा हमेसा ब्योहार रहेगा आपका याद रखेगा तमर भी ज्ञान ब्योहार का भी ज्ञान है दर्सन साहस्त्र क्या करता है तो दर्सन साहस्त्र क्या क्या हो जाएगा या विवेक की प्रति प्रिती करता है यानि कि ग्यान के प्रती प्रेम दरसन साहस्त्र फिलोसोफी सब्दों से मिला है फिलोस का आर्थ है आत्मा और सौफिया का आर्थ है प्रेम यानि कि ग्यान से प्रेम फिलोसोफी फिलोस का आर्थ है ग्यान ग्यार्न के प्रतिप्रे में वी इसाज साथ रहे है तो यहां पर वी गफ फूर हो जाएगा समाज साथ क्या है समाजिक परंपराइगा द्यहक्ड किया जाता है सी का वन हो जा फै occupied इसका प्रकार आप्सिंग्ड्रड़ करेंगा ऐनसर हो जाएगा यहां पर मिला सकते हैं देख सकते हैं यहां त्क है इंट संतर के परमपरीक सोच में हैं तो कौन-कौन से है इसे जिसे की प्रकृतिवाद, बिहारवाद, वस्तविक्तावाद, तो यहां पर वस्तविक्तावाद, यानि कि यथार्थवाद, तो यहां पर कौन सासर राइट होगा, आसा नमबर थ्री, C, यानि कि आपका दरसंसास के परांपरिक सोच में वितावाद रियालिज में जिसके सथापक है रस्तु तताथ पर उस विचाधारा से है जो कि उस वस्तु को यह भौधिक जगत को सत्य मानती हैं जिसका हम ग्यानेंद्रियों द्वारा प्रत्य छनुभा कर सकते हैं जैसे पसू पच्छी मानो जल थल अकास इत्यादी इसी को स लागमा सब्दे से उत्पन हुआ है जिसका आर्थ है क्रिया या कर्म विहारिता वाद एक नमींदम द्रासनिक विचाधारा है जो अनुभा को सफलता की कुझी मानता है याद रखेगा अब प्रकृतिवाद के तंस्थापक हरूस हो जो पास्चात द्रासनिक चिंतन की वह विचारधा है जो प्रकृति को मूलभूत मानती है प्रकृतिवादी विचारक बुद्धी को भी से इस्तत्त मानती है और नेक्स्ट है आपको यहां भी मिलान करना है दोस्तों फेडरिक लुडविक जान जो जर्वनी के हैं जिन्होंने टर्ण वेलियन मुमेंट चलाया थ तो फेडरिक लुडविक जान जो है जर्मन जिमनास्टिक नामक पुस्तक लिखे है और टर्ण वेलियन मुमेंट चलाया थी जान डीवी जान डीवी क्या है यह ब्यवहारवाद यानिकी जान डीवी ब्यवहारवाद यानिकी प्रिवोगवाद की जनक है तो टूका फोर हो सब्सक्राइब तो यहां पर देख सकते हैं मिला सकते हैं चलते हैं नेक्स कोशन की तरफ यहां पर आपको अभीकतन सब्सक्राइब सब्सक्राइब तरफ यहां पर आ रहा है कि प्रकृति बात प्रकृति को एक मातर वासुटा मानता है तो यहां पर आप दो सब्सक्राइब तरफ नहीं है आपसर नमबर भी आपकर एंसर हो जाएगा तीक एंडे नेक्स कोशन की तरफ चलते हैं यहां भी अभी अभी गथन से रिलेटेड है अभी गथन यह है कि प्रकृति बात के अनुसार सारी सिच्छा का धे आत्म अभिव्यक्ति होता है प्रकृत प्रकृति बात प्रकृति के अतरित और ने किसी पर विश्वास नहीं करता तो दोस्तों यहां पर सही है प्रकृति बात प्रकृति पर ही विश्वास करता है तो आपसर नमबर ए यहां पर करेट होगा ए और आर दोनु सही है और आर एका सही ब्याख्या है एंड कोशन ने त्योरि दिया है अरास्तू ने कि Baltic Theory किरें ने निया है जाने कि nen पकुछि की इस्तीड हो जाएगा तू का 3 कि एन्ड हो इंट्चिक्ट प्ले इंस्टेक्ट थ्योरि दिया है इस्तिट टंप practice theory यहाँ पर दोस्तों ये question थोग गलत पूछा है इसनिए इसको आप देख लिजेगा ठीक है यहाँ पर question गलत पूछा है नेष्ट है पराभोतिक पराभोतिक जो सकते है उसे कहते हैं पराभोतिक तो एका ए हो जाएगा ग्यारत सास्त जिसे एपिस्थेमोलोजी कहते हैं जो सत्य को खोश करता है तो B का 2 हो जाएगा तो A का 1, B का 2 एंड मुल्न विमानसा में आचार विचार आते हैं अनेती सास्त में मुल्ने दीका 4 इस प्रकार आफसर नंबर 1 यहां पे राइट है नेक्स कोशन है प्रक्रितिवाद के जनक किसे माना जाता है दोस्तो तो प्रक्रितिवाद के जनक है रूसो कौन है रूसो एंड रूसो प्रक्रितिवाद के जनक है रूसो के और है प्रकितिवाद के और प्लेटो जो है आदर्सवाद के जनक जानडवी प्रयोगवाद के और अस्तु यथार्थवाद के और नेक्ट कोस्चन है अस्तित्व के सिधान्तों का अध्यन समधित है अस्तित्व अस्तित्यों के सिधान्टों का अध्यान होता है अधिविद्या यानि कि अध्यात्म सास्त्र में जिसे हम इंगिस में मेटाफिजिक्स कहते हैं यानि कि अस्तित्यों के सिधान्टों का अध्यान करने के लिए अधिविद्या जैनि मेटाफिजिक्स के अंतरगत किया जाता है, जो टत्रमिमानसा या अधिविद्या भोतिक प्रश्णों की तलाउस में दर्षन की एक साखह है, जिसमें अधर्णाउं की प्रक्रिति, आस्तित्व और वास्तित्ता सामिल है, पर्बर्क टत्रमिमानसा पूरी तरा से समान् प्यास करता है जैसे प्रस्ट ने वह क्या है वह कैसा है ने शह सत्य की प्रकृति मुलतर समस्या है तो सत्य की प्रकृति मुलतर क्या समस्या है कि ज्ञान मिमानसा के लिए सत्य की प्रकृति मुलतर समस्या है ज्ञान मिमानसा के लिए जिसे इपी स्थोमी लौजी कहा जाता ह जिसे साफत्र के छ्சाखहे हैं जिसे अधाबम साफत्र मेटा फ्रिजिक्स ग्यान साफत्र एपिस्थ्हूमलोगी शुक्ति القोड है ग्यान मीमानसा के मुसार ने आधुन कांवेन बिचार को कध्यान ऑकिस्थ किया दसन्सासर का दे सत्य के स्वरूप को समझना है सदियों से विचारक या खोश करते हैं परनु किसी निशकत से अभ भी उतने ही दूर परतीत होते हैं जितना पहले है क्या क्यों कैसे का अधिन किया जाता है दसन्सासर में next है मुल्ल निमनलिकित में से किस पर अधायत होते हैं तो मुल्ले जो है किस पर अधायत होते हैं तो यह दार्षनिक पहलू है ठीक है मुल्ले जो है एक दार्षनिक पहलू है यानि कि दार्षनिक पहलू मुल्ले का माप सिधान बिज्ञानिक हो जाता है तरकिक भी हो जाता है सुखवादी दाइस्निक मुल्य की माप सुख अनुभूती से करते हैं और नेक्ट पोस्जन है आपको यहां पर देखना है कि नीचे दिये के बिकल्पों में मुल्यों के वर इकरण के दो तरीकों को चिन्हित कीजिए तो मुल्य जो है आपका अच्छा और बुरा हो सकता है तो और थृ आपका रहएं होगा आपसрос नम्बर थ्री ऐसी कि अपका अभी कथान से रिलेटे की व्यक्ति परक और अति व्यक्ति मुल्य विकल्कों में से चायन किया जाता है यानि वैक्ति परक और अति वैक्तिक मुल्य विकल्पों में से चैन किया जाता है ते बात राइट है इसके तर्क में आर है कि वे अच्छे या बूरे सही और गलत को हो सकते हैं तो मुल्य अच्छे बूरे हो सकते हैं सही गलत हो सकते हैं दोस्तों दोनों आपका आपसं सही है यहां अभी कथन से रिलेटेड पोज़न हल करते से हैं बस यही ध्यार रखीगा कि यदि A सही है तो देखेगा कि R उसके संबंद में अच्छा तर्क दे रहा है कि नहीं तर्क दे रहा है तो आप कहेंगे कि A और R दुनु सही है और R A की सही ब्याख्या है A दे नहीं तर्क दिया रहेगा सही रहेगा तो कहेंगे A और R सही है बट R A की सही ब्याख्या नहीं है अगर दुनु सही है बट R जो है A की सही ब्याख्या नहीं है तो आप कहेंगे दुनु सही है बट R A की ब्याख्या नहीं है तो यहां पर कौन सा सही है यहां पर दोनों सही है और ब्याख्या भी सही है तो यहां पर हो जाएगा उसा नमबर भी क्या हो जाएगा ये सही है अतरक आर एका सही ब्याख्या है and next question है यहाँ भी अभी गथन से related है कि समाजिक मुल्ले की सतत ब्याख्या की जानी चाहिए समाजिक जो मुल्ले हैं उनकी सतत ब्याख्या की जानी चाहिए और उसे एक पिड़ी से दुसरी पिड़ी में पुरुनत किया जाना चाहिए बास सही है अतर का R है क्योंकि इसे नए पिड़ी के भाग के रूप में अरजित किया जाना चाहिए इसका सही से बैक्षा नहीं कर पा रहा है R तो यहां पर क्या हो जाएगा एस सही है लेकिन R एकी सही बैक्षा नहीं है नेश्ट है लास्ट है आपको सुमिलीत करना है यहाँ पिड़ी मुल्यों का अधिगम मुल्यों का अधिगम क्या हो जाएगा सत्यत प्रकिर्या है और मुल्य असोधन क्या है एक निती परक कारे है मुल्यऊकений एक निती परक कारे हैं मुल्यों का विकास मुल्यों का विकास क्या है सोहाव से गती सीर होता है और नयतिक तरखाव मुल्यांकन क्या है यह साचरे और अनुकरण है फोर का फोर ही हो जाएगा इस परकार option number B यहाँ पे correct answer होगा तो दोस्तों आज अच्छ की वीजियो में बस इतना ही आई हो कि सभी कोशन्स आपको अच्छे से समझ में आये होंगे इसी पर आप डेली वीजियो से मेरे चैनल प्रैक्टिस करते रही जो भी कोशन में डाउट होगा कमेंट हो कहिए और सब लोग मिलकर सालो किया जाएगा एंड ऐसे वीडिय कर लेजिए बिल आइकउं को फ्रेस कर लेजिए जैसे निए वीजियो का आप तक पहुश्चता रहेगा तो मिलते हैं एक्ट वीडियो में तब तक के लिए जैए